ओम शो शुक्राय नमः। अंतरिक्ष में सबसे चमकदार ग्रह शुक्र कहे गए हैं। शुक्र सबसे चमकदार ग्रह हैं और हथेली में भी एक विशिष्ट स्थान पर इनका स्थान रहता है। ये ये जो आप पर्वत देख रहे हैं, इसे हम शुक्र का पर्वत कहते हैं। अब हथेली में दो आचार्य बैठते हैं, एक है गुरु और दूसरे हैं शुक्र। ये दो दोनों को आचार्य की महिमा दी गई है। गुरु ज्ञान देते हैं, लेकिन शुक्र इनके पास विद्याओं का भंडार होता है। जो गुरु के पुत्र थे बृहस्पति महाराज के, उनके जो बेटे थे वो भी विद्या पाने के लिए शुक्र के पास ही आए थे। तो शुक्र जो गुरु हैं, ये इनका स्वरूप और इनका विस्तार बहुत अधिक कहा गया है ज्योतिष में। विद्याओं की भरमार है इनके पास और दसों महाविद्या अकेले शुक्र दे सकते हैं। अगर हथेली में इनका प्लेसमेंट, इनका स्वरूप बहुत अच्छा बना हुआ है तो आपको सारी विद्या खुद ब खुद चलकर आ जाएगी। शुक्र के पर्वत से जब भी कोई लाइन निकलती है, जिसे हम लक लाइन कहते हैं, और इस प्रकार निकल कर शनि के पर्वत तक पहुंच जाए तो ये व्यक्ति को बहुत बड़ा लाभ दिलाती है। ससुराल पक्ष से लाभ मिलता है, अगर जातिका है तो जातक के परिवार वालों से बड़ा लाभ मिलेगा। स्त्रियां अपना बायां हाथ देखें और पुरुष अपना दायां हाथ देखिए। इस प्रकार की लाइन अगर शनि पर्वत तक पहुंच जाती है तो ये शुक्र और शनि भगवान की युति कही जाती है। शनि अपने आप में एक आचार्य हैं, न्याय के देवता हैं और संपत्ति के मालिक हैं, ग्रहों के सम्राट कहे गए हैं शनि भगवान। तो इस प्रकार की अगर युति बनती है तो इसे सबसे श्रेष्ठ लाइन कहा गया है। ये लाइन अगर हथेली में होती है तो हथेली परम श्रृंगारित हो जाती है। और इसी प्रकार अब जैसे हम अपने आचार्य मुनियों की बात करें तो अगर ये लाइन उन लोगों के हाथ में होती थी, शुक्र भगवान जो हैं वो ऑकल्ट साइंस जो तंत्र विद्या है उसके भी देवता कहे गए हैं और इन्हीं के पास संजीवनी थी। संजीवनी गुरु इनके पास भी थी, लेकिन जो शुक्र भगवान के पास में संजीवनी थी उसका वो बहुत ज़्यादा इस्तेमाल करते थे और अपने अनुयायियों को जो युद्ध में कट पिट जाते थे उन्हें पुनः जीवित भी कर देते थे। इन्होंने उस विद्या का बारंबार प्रयोग किया।
मोहिनी विद्या जो है वो भी वो भी यही, वो भी शुक्र की देन होती है। तो पहले हम बात कर लेते हैं जो लाइन निकलती है शुक्र पर्वत से और जो शनि पर्वत तक इस प्रकार पहुँच जाए तो ये ऑपोजिट सेक्स से बहुत लाभ दिलाती है और हर समय लाभ की परिस्थितियाँ बनाती है। हमारे जो ऋषि मुनि थे उनके हाथ में इस तरीके की लाइन का बहुत उल्लेख किया गया है ज्योतिष में। और अगर इसी लाइन से एक ब्रांच निकलकर गुरु पर्वत पर पहुँच जाए तो ये तो फिर पूर्णता हो जाती है। ऐसे लोग दसों महाविद्याओं में ज्ञानी हो जाते हैं। शुक्र पर्वत से भी अगर कोई लाइन निकल के डायरेक्ट इस प्रकार गुरु के पर्वत पर चली जाए तो ये दोनों दोनों आचार्यों का मिलन बताती है। व्यक्ति को ज्ञान भी मिलेगा, विस्तार भी मिलेगा, ऊंचा पद भी मिलेगा और ये यहाँ से उसको जादूगरी भी मिलेगी। ऑकल्ट साइंस कहें या हम तांत्रिक विद्याएं कहें, देने वाले शुक्र भगवान ही होते हैं। हमारे जो परम ऋषि हुए हैं Vishwamitra, उनके पास दसों महाविद्या थी और उसका कारण क्या था कि शुक्र जो थे, उनकी हथेली में जो शुक्र का जो स्थान कहा गया है ज्योतिष में, वो सबसे परम सुंदर बना हुआ था। तो जिसके हाथ में शुक्र बहुत अच्छे बने हुए हैं वो दसों महाविद्याओं को प्राप्त कर सकता है। अंतरिक्ष में सबसे ज़्यादा चमकदार ग्रह है शुक्र। Vishwamitra, उनके पास दसों दस महाविद्या थी और उन्होंने अपने तपोबल से भगवान इंद्र के सिंहासन को भी डोला दिया था। और भगवान इंद्र ने जब मेनका को धरती पर भेजा उनकी तपस्या भंग करने के लिए, अब उनके पास तो दस महाविद्या थी, समस्त तत्वों पर उन्होंने विजय प्राप्त करी थी। लेकिन जब मेनका आई तो मेनका का भी जो, जैसे स्त्रियों में शुक्र अगर इस प्रकार का बना हो नाशपाती के शेप का, तो ये सबसे अच्छा कहा गया है। उठा हुआ होना चाहिए। तो शुक्र सुंदरता भी देता है, कला है, निधान है और दस महाविद्या भी की शुरुआत भी यहीं से होती है। तो मेनका जब पृथ्वी पर आई तो उसका जो रूप था वो परम सुंदरी थी, परम अंग कांति अगर किसी स्त्री के पास में थी तो वो मेनका थी।
उनके सौंदर्य को विद्युत कांति भी कहा गया है। शरीर का कोई अंग अगर वस्त्र की परिधि से बाहर झलकता था तो देखने वाले की आँखें वहीं ठहर जाती थी और एक बिजली सी कौंध उठती थी। आँखें वहीं ठहर जाती थी और मन भी रमण वहीं करने लगता था। ऐसी परम सुंदरी थी मेनका। और ये मेनका के शुक्र पर्वत के कारण महर्षि विश्वामित्र की दसों महाविद्याएँ डोल गई और उन्होंने ब्रह्मचार को तोड़ दिया। आगे की कहानी तो खैर आपको मालूम है। तो जिसने शुक्र पे विजय प्राप्त कर ली, उसने बहुत बड़ा काम कर लिया और इस कलयुग में शुक्र एक ऐसे परम देवता है, आज हम फ़िल्मों में, मीडिया में देखते हैं, रजत पट कहा गया, रजत पट के स्वामी होते हैं, जिसे हम सिल्वर स्क्रीन कहते हैं। और सिल्वर स्क्रीन पे ही तो सितारे चमकते हैं और और वो सितारे हमारे दिलों पर राज करते हैं। बहुत छोटा सा मंत्र होता है भगवान शुक्र का, ओम शु शुक्राय नमः। धन संपदा दिलाने वाला मंत्र है, कभी भी कर सकते हैं इस मंत्र को। सोते उठ, उठते, जागते, चलते फिरते तो भगवान शुक्र की आराधना ज़रूर करना चाहिए, क्योंकि कलयुग में बिना संसाधन और बिना धन के कुछ नहीं होता। ओम शु शुक्राय नमः। जानकारी स्पष्ट हो मित्रों तो श्री गणेश करें, चैनल को सब्सक्राइब करिए।